जय हिंद प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Dust of Snow. बच्चों, यह जो पोयम है आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम आपको इसका हिंदी एक्सप्लेनेशन बहुत ही आसान भाषा में बताने वाले हैं। यदि जो बच्चा इस वीडियो को अंत तक देख लेगा उसको रॉबर्ट, रॉबर्ट फ्रोस्ट के द्वारा रचित गई रचना क्या बच्चों Dust of Snow कभी आपको दिक्कत कर नहीं सकती, इतना याद रखिएगा यदि आपने इस वीडियो को अंत तक देख लिया तो। तो आज मैं इसका लाइन बाय लाइन आपको हिंदी एक्सप्लेनेशन बताऊंगा और मैं नेक्स्ट वीडियो में इसके, इसके पैसेज को किस प्रकार से सॉल्व किया जाता है उसको बताऊंगा। मतलब बहुत ही आसान तरीके से सब कुछ कवर कराने वाले हैं। आपके लिए सेंट्रल आइडिया भी बताई जाएगी, बस आपको वीडियो को अंत तक देखना है। देखिएगा यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीजें हम बता देते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है। पहला चीज है ये Dust of Snow. ये जो Dust of Snow है इसके जो एथर है यानी कि राइटर हैं यानी कि जो पोएट हैं उनको आपको जरूर याद रखना है भाइयों। क्या इसको जरूर आपको याद रखना है। क्या कौन है? Dust of Snow. इसके अगर आपके पोएट पूछ लिया जाए तो क्या बताएंगे? पोएट कौन है भैया? आप बताएंगे रॉबर्ट फ्रोस्ट। क्या बताएंगे? रॉबर्ट फ्रोस्ट। आपको इसका स्पेलिंग भी नोट डाउन कर लेना, याद कर लेना, ठीक है ना। अब उसके बाद यह एक अमेरिकन पोएट थे। देखिए ये जो अबाउट द पोएम, इसके बारे में हमें जानने की कोई जरूरत नहीं है, जो कि कहीं भी पूछा भी नहीं जाता, ठीक है। यदि आप लोग कहेंगे तो मैं बताते हुए चलूंगा, यदि आप नहीं कहेंगे तो मैं नहीं बताऊंगा। मेरा उद्देश्य है कि आपका समय ज्यादा व्यतीत ना हो, कम समय में आप ज्यादा सीख पाए, ठीक है ना। अब देखिए अबाउट द पोएम, चलिए अबाउट द पोएम के बारे में आपको समझा देते हैं। आप मेरी बातों को ध्यान से समझिएगा, मैं आपको कुछ समझाऊंगा, आप लोग उसे जरूर समझिएगा। तो प्यारे बच्चों, आपको मैं इस चित्र के मदद से कुछ समझाना चाहूंगा। देखिए मेरा जो आर्ट है उतना अच्छा नहीं है, लेकिन मैं आपको जो समझाऊंगा आपके दिमाग में बैठ जाएगा, आप जिंदगी भर भूल नहीं सकते। आप तो पढ़ेंगे लेकिन भाइयों दूसरों को भी पढ़ा पाएंगे। आपको इस प्रकार से पढ़ाई करना है कि आपसे अगर छोटा भाई आपका पूछ ले तो आप उसे तुरंत बता दें, आप शर्मिंदगी महसूस ना करें, आप इस कदर पढ़ाई कीजिए, ठीक है ना। देखिए ये जो Dust of Snow की जो पोएम है, ध्यान दीजिएगा, इसके जो पोएट हैं रॉबर्ट फ्रोस्ट हैं। ये जो रॉबर्ट फ्रोस्ट जी जो हैं, एक बार हुआ क्या, वो हेमलॉक ट्री, हेमलॉक ट्री मतलब समझ रहे हैं ना आप लोग, समझ रहे हैं ना, हेमलॉक ट्री के नीचे क्या खड़े हुए थे। हेमलॉक ट्री मतलब धतूरे के वृक्ष के नीचे क्या हुए थे, खड़े हुए थे। ये देखिए पोएट हैं, ठीक है, ये खड़े हुए थे और उसी पेड़ पर, और उसी पेड़ पर क्या एक कौवा जो है बैठा हुआ था। एक कौवा क्या हुआ था, बैठा हुआ था। जो पोएट थे वो अपसेट थे, मतलब दुखी थे। क्या थे भाई, अपसेट थे।
मतलब उनका जो मनोदशा था वो गड़बड़ थी। लेकिन जब कौवा जो मैंने धतूरे के ऊपर जो बर्फ चिपकी होती है, क्या Dust of Snow, जो स्नो यहाँ पर चिपकी होती है, बर्फ के कण, ठीक है, Dust of Snow मतलब होता है बर्फ के कण, जो बर्फ के कण यहाँ पर चिपके हुए होते हैं, जब कौवा इसको यानी कि धतूरे हेमलॉक ट्री को थोड़ा हिला देता है तो जो पोएट के ऊपर उसकी जो मतलब जो गिरता है, उसके बाद जो पोएट है, पोएट की मनोदशा क्या होती है, परिवर्तित हो जाती है, वो क्या हो जाता है, हैप्पी हो जाता है। बस इसी चीज को दिखाया गया है। मतलब इसका मेन अर्थ ये हुआ कि देखिए जो हेमलॉक ट्री होता है वो भी हमारा निगेटिव चीज को दर्शाता है और कौवा भी निगेटिव को दर्शाता है, लेकिन दोनों निगेटिव होने के बावजूद भी यहाँ पर इसको पॉजिटिव कर देते हैं, मतलब इसको क्या कर देते हैं, सुखी कर देते हैं। ये दोनों दुख का प्रतीत होते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी पोएट क्या होता है, खुश हो जाता है, हैप्पी हो जाता है। तो चलिए अब हम लोग समझते हैं पोएम को लाइन बाय लाइन। क्या सभी बच्चे ध्यान देंगे, लाइन बाय लाइन समझाने जा रहे हैं, ध्यान से देखिएगा, ठीक है ना। तो आपको मैं इस चित्र की मदद से समझाना चाहा, यदि आपको समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है ना, लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए आ जाइए, देखिए अब शुरू कर दिए हमने। आ जाइए ध्यान से देखिएगा, एक एक चीजों को बारीक से समझिएगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है बच्चों। देखिए ये जो चीजें हैं आपको समझना बहुत जरूरी है। देखिए ये जो बुक है यहाँ पर हिंदी इंग्लिश दोनों दिए गए, इसको कोई आपको जरूरत नहीं ध्यान देने की। ठीक है, द बे क्रो, द बे मतलब बे मतलब क्या होता है, रास्ता, कौक्रो मतलब कौवा, यानी कि कौवे का वह तरीका। बात को समझिएगा। देखिए जब हम लोग पोएम का जो अर्थ निकालते हैं तो उसमें कुछ वर्ड अपने से जोड़ना पड़ता है। कौवे का वह तरीका सूख डाउन ऑन मी, कौवे का वह तरीका जिसके द्वारा क्या किया उसने, सूख डाउन, सूख डाउन मतलब होता है किसी चीज को हिलाकर गिरा देना, हिलाकर गिरा दिया। कौवे का वह तरीका जिसने क्या किया, हिलाकर गिरा दिया dust of snow from hemlock tree, मतलब उसने क्या किया, हेमलॉक ट्री धतूरे के वृक्ष से, धतूरे के वृक्ष से कौवे, कौवे ने क्या किया, इस प्रकार से उसको हिलाया, इस प्रकार से हिलाया कि जो बर्फ है उनके ऊपर गिरा दिया। हैज गिवन माई हार्ट, जिसने मेरे हृदय को प्रदान किया है, जिसने मेरे हृदय को क्या किया है, प्रदान किया है, अ चेंज ऑफ मूड, एक परिवर्तनशील मनोदशा, जिसने क्या किया है, मेरे मन को एक परिवर्तनशील मनोदशा दिया है। एंड सेव्ड सम पार्ट, और मेरे दिन का आधा शेष भाग बचा लिया है, ऑफ अ डे, यानी कि दिन का आई हैड रूइंड, जो मैंने बर्बाद कर दिया था। मैंने अपना तो आधा दिन ऑलरेडी बर्बाद कर दिया था, लेकिन जो आधा दिन बचा हुआ था, जब मेरे ऊपर बर्फ के कण गिरे और मेरी मनोदशा परिवर्तित हो गई और मेरा आधा दिन बच गया बर्बाद होने से।
आप इसका हिंदी भी समझ सकते हैं इस प्रकार से। कभी एक धतूरे के वृक्ष के नीचे खड़ा हुआ था और वृक्ष पर बैठे कौवे ने क्या किया, वृक्ष को हिलाया और बर्फ के कण कवि के ऊपर गिरे। कवि की जो मनोदशा थी वो तो दुखी मनोदशा, दुखी मनोदशा में था, और जब कौवे ने उनके ऊपर बर्फ के कण गिराए उसके बाद उनकी मनोदशा क्या हो गई, परिवर्तित हो गई, और जो उनका शेष दिन था, शेष देश जो भाग बचा हुआ था दिन का, उसमें वो क्या हो गए, खुश हो गए। एक बार फिर से समझते हैं। देखिए, the way crow shook down on me dust of snow from a hemlock tree. कौवे का वह तरीका जो क्या हुआ, कौवे का वह तरीका जो धतूरे के वृक्ष से क्या किया, बर्फ के कण को हिलाकर मेरे ऊपर गिरा दिया। हैज गिवन माई हार्ट, जिसने मेरे हृदय को प्रदान किया है, अ चेंज ऑफ मूड, एक परिवर्तनशील मनोदशा, एंड सेव्ड सम पार्ट, और उसने मेरे क्या किया, आधे दिन को बचा लिया, ऑफ अ डे, उस दिन का, आई हैड रूइंड, जो मैंने बर्बाद कर दिया था। ठीक है, मतलब आपको ये पोएम समझ में आ गई होगी। अब करना क्या है, आपको इसका हिंदी, आपको इसका हिंदी कहीं भी नहीं लिखना। क्या आपको इसका हिंदी कहीं भी आपसे नहीं पूछा जाएगा, तो पूछा क्या जाएगा सर, आपको इससे पैसेज दिया जाएगा। क्या दिया जाएगा, पैसेज दिया जाएगा, उसको सॉल्व करना रहेगा। आपको पता है ना, चाहे आप किसी भी बोर्ड में हो, एमपी बोर्ड वाले बच्चे ध्यान देंगे, MP board, UP board, Bihar board, कोई सा भी बोर्ड हो, सभी बोर्ड में प्यारे बच्चों, क्या सभी बोर्ड में आपको पता होना चाहिए कि इसका पैसेज पूछता है। ठीक है ना। आप लोग देख लीजिएगा पेपर उठाकर, पेपर हमने इस चैनल पर कई सारे अपलोड किए हैं, एकदम बहुत ही एकदम रियल वाले पेपर हमने अपलोड कर दिए हैं, आप लोग उन्हें देख लीजिएगा, ठीक है ना। और आपके त्रैमासिक की परीक्षा भी यहीं से कराई जाएगी, एमपी बोर्ड वाले ध्यान देंगे, त्रैमासिक में आपको रियल पेपर इसी चैनल पर मिलेगा, हंड्रेड परसेंट रियल पेपर आपको मैं प्रोवाइड कराऊंगा, इसकी आप चिंता मत कीजिएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा, और हाँ, टेलीग्राम को ज्वाइन करना मत भूलेगा, क्योंकि वहां पर नोट्स, पीडीएफ वगैरह वगैरह अपडेट आपको वहीं पर मिलते रहते हैं, ठीक है ना। तो चलिए मैं आपको पैसेज दिखाता हूँ किस प्रकार से आपसे पैसेज पूछा जाता है ना। चलिए आ जाइए, देख लेते हैं पैसेज, आपको समझा देते हैं अच्छे से हम। देखिए यहाँ पर एक पैसेज दिया गया है, देखिए क्या है, एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस, मतलब जो परीक्षा में पा-, पूछे जाते वाले प्रश्न, समझिएगा। Read the following stanzas and answer the question based on them. मतलब आपको क्या करना है, जो पैसेज दिया गया उसको ध्यान से पढ़ना है, स्टेंजा दिया गया उसको ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद जो नीचे क्वेश्चन दिए गए उनको सॉल्व करना है। जैसे where was the poet standing, तो आपने इसका हिंदी समझ लिया तो आपको पता चल गया पोएट कहाँ खड़ा हुआ था, पेड़ के नीचे। किस पेड़ के, केवल पेड़ लिख दीजिएगा, तो आप लिख दीजिएगा poet was standing under the tree. अब देखिए who was sitting under the tree, तो क्या कब पे देखो कहाँ हु वाज सिटिंग, तो poet, poet was sitting under the tree, on the tree, sorry who was sitting on the tree, पेड़ पर कौन बैठा था, तो crow was sitting on the tree, crow वहां पर लिख दीजिएगा, क्या लिख दीजिएगा, क्रो।
C R O W, crow लिख दीजिएगा बस। उसके बाद क्या करेंगे, where does, where does the particles of snow fell, बर्फ के कण कहाँ गिरे, तो पोएट के ऊपर गिरे, ऑन द पोएट कर दीजिएगा। बीच देखिए क्या है, under which tree was the poet standing, किस पेड़ के, तो हेमलॉक ट्री। इस प्रकार से करना है। अब देखो हैज गिवन माई हार्ट, ये वाला आपको करके दिखाना है। ये चारों क्वेश्चन मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए आंसर, देख लीजिए चारों का आंसर कमेंट बॉक्स में, ठीक है ना। तो उम्मीद है कि आप लोग इसे करेंगे। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो हम मिलते हैं जल्द इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत।